नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पीयूष, आप सभी का स्वागत है OPEN STUDY गुरुकुल की इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। रिसेंट एक खबर काफ़ी चर्चा में है, दिल्ली एनसीआर के लगभग 100 स्कूलों को बम से उड़ाने की धमकी मिली और ये धमकी साथियों एक ईमेल के माध्यम से प्राप्त हुआ। अब आपके मन में एक प्रश्न आता होगा कि आखिर ये ईमेल कहाँ से आया, तो इस वीडियो में साथियों हम लोग थोड़ा सा इसके बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे, क्योंकि ये खबर साथियों अभी ट्रेंडिंग पर है। ठीक है, अब क्या है कि साथियों आपको भी पता है कि जब भी इस तरह के साथियों धमकी मिलेंगे तो दहशत का माहौल तो बन ही जाएगा। और लगभग 100 स्कूलों को यहाँ पे साथियों बताया गया है कि जो सबसे पहले स्कूल है जिनको ये बम की धमकी मिली, इसमें आपके मयूर विहार में एक स्कूल है मदर मैरी स्कूल, द्वारिका में दिल्ली पब्लिक स्कूल, बसंत कुंज में दिल्ली पब्लिक स्कूल, साकेत में एमिटी स्कूल, नोएडा सेक्टर 30 में दिल्ली पब्लिक स्कूल, ये उन स्कूलों में से हैं जिनको ये ईमेल वाला जो धमकी है ये पहले प्राप्त होता है। ठीक है, अब क्या है कि साथियों इन स्कूलों ने अपने तरफ से भी प्रयास किया कि जो बच्चे हैं, कर्मचारी हैं, उनको सुरक्षित बाहर निकाला जाए। अब जैसे ही साथियों मामला दिल्ली पुलिस और बम डिस्पोजल स्क्वाड की टीम तक पहुंचती है तो उन्होंने साथियों एक तलाशी अभियान शुरू किया और जब इन्होंने साथियों तलाशी लिया तो इनको कुछ भी आपत्तिजनक नहीं मिला। ठीक है, अब जब साथियों इनको नहीं मिला तो इन्होंने ये कहा कि ये जो ईमेल मिला है ये अफवाह है। अब साथियों ये पहली बार नहीं हुआ है, पिछले साल मई महीने में ही दिल्ली पब्लिक स्कूल को एक इस तरह के साथियों धमकी मिलता है और फिर बाद में साथियों उसे बताया गया कि ये साथियों अफवाह है। अब देखो साथियों इस तरह के चीज़ें बार-बार होना कहीं ना कहीं साथियों ये खतरा की निशानी है। दूसरी चीज़ की साथियों ये ईमेल आ कहाँ से रहा है इसका भी पता लगाना है। लेकिन साथियों अभी जो शिक्षा निदेशालय है इसने एक एडवाइजरी जारी की है और उन्होंने साथियों ये कहा कि ऑफिशियल जो ईमेल आईडी है स्कूल के, वहाँ पे जो भी इन्हें ईमेल या संदेश प्राप्त हो वो समय-समय पर साथियों इन सारी चीज़ों की जांच की जाए, या कुछ भी संदिग्ध आपको नज़र आए तो तुरंत संबंधित जिला शिक्षा अधिकारियों और दिल्ली पुलिस को सूचित करें। ये बात साथियों एक एडवाइजरी के माध्यम से जा-, बताया गया है। इस पर साथियों जो आपके एलजी हैं वी के सक्सेना जी, इनके द्वारा ये कहा गया है कि पुलिस ने स्कूलों को भेजे गए फर्जी बम ईमेल के स्रोत का पता लगा लिया है। इसके साथ साथ इन्होंने ये भी कहा कि दिल्ली पुलिस, दिल्ली पुलिस से इस मामले में विस्तृत रिपोर्ट भी मांगा गया है और साथियों एक स्पेशल सेल के माध्यम से इसकी जांच शुरू करा दी गई है, क्योंकि साथियों ये जो मुद्दा है साथियों नेशनल सिक्योरिटी का है। आप सोच सकते हैं कि साथियों ये कोई छोटी बात नहीं है। साथियों एक फर्जी ईमेल आता है, लगभग 100 स्कूलों को उड़ाने की एक ही बार धमकी आता है और वो भी साथियों काफ़ी दूर दूर फैले स्कूल जो यानी कि दिल्ली एनसीआर में। ठीक है साथियों, तो ये एक काफ़ी गंभीर मुद्दा है। दूसरी चीज़ साथियों हम बात करते हैं कि ठीक है ये तो हो गया, यहाँ पे आप देख सकते हैं दिल्ली पुलिस का ट्वीट है जिसमें उन्होंने साथियों बताया कि कुछ स्कूल के ईमेल मिल, मिलता है, फिर उसके बाद हम लोगों ने साथियों तलाशी लिया तो हमें कुछ भी नथिंग ऑब्जेक्शनेबल हैज़ बीन फाउंड, ठीक है, इन्होंने बता दिया और ये बता दिया कि ये एक फर्जी वाला ईमेल था, ठीक है, और बताया गया कि पब्लिक को किसी भी प्रकार के पैनिक लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। दूसरी चीज़ साथियों कि ये जो ईमेल मिलता है, थोड़ा सा हम लोग इसमें बात कर लेते हैं। जिस ईमेल आईडी से दिल्ली एनसीआर के स्कूलों को बम से भरा धमकी भरा पत्र भेजा गया, उसका नाम आप देख सकते हैं कि शवारियम मेल डॉट रू है। अब तक की जांच से पता चला कि जो सवारियम है इसका अरबी शब्द है, इसका जो अर्थ है तलवारें टकराना है, ठीक है, ये साथियों उस ईमेल से मिला है। अब क्या है कि साथियों इस शब्द का प्रयोग देखा जाता है कि इस इस्लामिक स्टेट 2014 से इस्लामिक प्रोपेगेंडा फैलाने के लिए कर रहा है। एएनआई की रिपोर्ट के मुताबिक दिल्ली पुलिस इस बात की जांच कर रही है कि क्या इन धमकी भरे ईमेल के पीछे किसी संगठन की साजिश है। अब देखो साथियों, यहाँ पे आप एक चीज़ देखेंगे कि जो इनको ईमेल की जब इन्होंने पता लगाया, सोर्सेस के बारे में पता लगाया, तो पता चला कि जो आईपी एड्रेस है साथियों वो रूस रूसी डोमेन का है साथियों। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यूजिंग रशियन डोमेन, ये भी एक साथियों बहुत बड़ी चीज़ है। ये पता लगाया कि ये जो ईमेल इनको मिला है वो बी वीपीएन का उपयोग करके भेजा गया है, वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क, ठीक है, जिससे साथियों मूल पता छिपा लिया जाए, ठीक है। और इसमें जो आईपी, आईपी का मतलब होता है साथियों इंटरनेट प्रोटोकॉल, ठीक है, उसमें साथियों रशियन डोमेन का पता चला है। अब ये भी पता करना है कि क्या ये मेल रसिया से आया है या नहीं, इसके पीछे कौन सी संगठन हो सकती है, ये सारी कुछ साथियों अभी साथियों ट्रेस करके इसके बारे में जानकारी लिया जाएगा, ठीक है। आप सभी के मन में एक प्रश्न आता होगा कि आखिर ये आईपी क्या होता है। तो सबसे पहले तो ये याद रखिएगा, आईपी का मतलब होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल। और इसे साथियों आप इस तरीके से समझिए कि इंटरनेट की दुनिया में सभी डिवाइस को एक यूनिक आइडेंटिफाइंग नंबर असाइन किया जाता है। जैसे अगर आप साथियों अभी मोबाइल उपयोग कर रहे होंगे तो आपके मोबाइल का भी, यानी कि जो अभी आप डिवाइस उपयोग कर रहे हैं उसको भी साथियों एक आईपी एड्रेस असाइन किया गया है, जिससे साथियों आपको इंटरनेट की दुनिया की पहुंच मिलती है, ठीक है। तो ये बात आप समझिएगा। दूसरी चीज़ साथियों, अभी हमें ये पता लगाना है कि क्या ये वास्तव में रूस से आया है या नहीं, इसके पीछे साथियों कौन से संगठन का हाथ है, इसकी जांच साथियों चल रही है। अब इसमें पुलिस इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर के मदद से साथियों ये सारी जानकारी निकालने की कोशिश करेगी, ठीक है। तो यहाँ तक आप तो बात समझ गए। दूसरी चीज़ साथियों, आपके लिए एक प्रश्न है जिसका उत्तर आप हमें कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली में कुल जिलों की संख्या कितनी है? ऑप्शन है सात, तीन, ग्यारह, नौ। इसका उत्तर साथियों आप बताएंगे। बाकी साथियों अगर आपको और भी अपडेट चाहिए, इसका पीडीएफ चाहिए, तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप OPEN STUDY के साथ जुड़ सकते हैं। हमारा साथियों एप्लीकेशन पे कई बैचेज भी चलते हैं। अगर आप एसएससी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो वहाँ पे जाके साथियों बैच में एनरोल भी हो सकते हैं, ठीक है। तो चलिए साथियों मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आप सभी हमें इतना प्यार देते हैं, इसके लिए दिल से धन्यवाद। आप सभी अपना ख्याल रखें। जय हिंद।